देखिए इस वीडियो में हम पढ़ेंगे sharding in elasticsearch. ठीक है भाई, तो मान लेते हैं मेरे पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स पड़े हुए हैं, ठीक है, जिनका इंडेक्स है क्या, स्टूडेंट। ठीक है, तो बहुत सारे मेरे पास क्या पड़े हैं, स्टूडेंट्स पड़े हैं। क्या पड़े हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स, और उनका मान लेते हैं साइज कितना है, सात सौ जी बी। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सात सौ जी बी के स्टूडेंट्स पड़े हैं मेरे पास, बहुत बढ़िया। और मेरे पास एक नोड चल रहा है elasticsearch का, उसकी कैपेसिटी कितनी है, पाँच सौ जी बी। ठीक है, तो मैं कैसे स्टोर करूंगा भाई, सात सौ जीबी के स्टूडेंट्स हैं, पाँच सौ जीबी का आपका नोड है, तो कैसे आएगा भाई? अच्छा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, परेशान होने वाली बात नहीं है। तो भाई मैं एक और खरीद लिया मैंने कंप्यूटर, ठीक है, और उसमें चला दिया मैंने एक और नोड, ठीक है, वो ही पाँच सौ जीबी का, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हमें पता है नोड्स बनाने आते हैं हमको, हमने देख लिया था नोड्स क्या होते हैं, क्लस्टर क्या होता है, हमें पता है, ठीक, कोई इशू नहीं है। अच्छा, तो इस समय मेरे पास दो नोड हैं, समझ रहे हो बात को, इस समय मेरे पास दो नोड हैं पाँच सौ पाँच सौ जीबी के। अब मैं इस सात सौ जीबी को अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग तोड़ सकता हूं, ठीक है, मान लेता हूं मैंने बीच में से ही तोड़ दिया ये, ठीक है, साढ़े तीन सौ जीबी एंड साढ़े तीन सौ जीबी, ठीक है भाई, और साढ़े तीन सौ जीबी यहाँ पटक दिए, साढ़े तीन सौ जीबी यहाँ पटक दिए, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं स्टूडेंट इंडेक्स को तोड़ दे रहा हूं दो पार्ट में, बोल रहा हूं मैं A part and B part, और ए पार्ट को यहां पटक देता हूं एंड बी पार्ट को यहां पटक देता हूं। तो जो पार्ट है ना, पार्ट, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं शार्ड, और उस प्रोसेस को बोलते हैं क्या, शार्डिंग। ठीक है, इतनी सी बात। अगर आपका डेटा एक नोड पर नहीं आ पा रहा है तो उसको तोड़ दो हिस्सों में, ठीक है, उन हिस्सों को बोलेंगे शार्ड, और उस प्रक्रिया को बोलेंगे क्या, शार्डिंग। खत्म, इतनी सी बात। तो मैंने डेफिनेशन लिख दिया भाई, sharding is a way to divide indices into smaller pieces. क्या लिखा है मैंने, डिवाइड करते हैं किसको, इंडिसेस को इनटू स्मॉलर पीसेस। ठीक है, जैसे स्टूडेंट इंडेक्स था हमारा, ठीक है, उसको मैंने स्मॉलर पीस में पटक दिया, ठीक है। Each piece is called shard, हाँ भाई पता है, ठीक है, दो शार्ड में हमने तोड़ा था वो, ठीक है। Sharding is done, sharding is done at index level. क्या बोल रहा है, शार्डिंग जो है वो इंडेक्स लेवल पर होती है। कहने का क्या मतलब है, अब देखो हम क्या कर सकते थे, हमारे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है। अब मान लो मेरे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो दो तरह के हैं अभी, स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, और हैं टीचर्स, ठीक है, और दो मेरे क्या हैं, ये दो मेरे हैं नोड। बहुत बढ़िया, पाँच सौ जी बी और दूसरा भी पाँच सौ जीबी, ठीक है। अब देखो एक तरीका क्या है, क्या करना है हम बेसिकली हमें स्केल ही तो करना है, ठीक है। अगर मान लेते हैं इन दोनों का साइज स्टूडेंट्स प्लस टीचर्स का साइज कितना आ रहा है, नौ सौ जी बी आ रहा है, नौ सौ जी बी मान लेते हैं, नौ सौ जी बी आ रहा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, अभी जो नौ सौ जी बी हैं ये एक नोड पर तो नहीं पटक सकते हम, समझ रहे हो। तो इनको करना पड़ेगा, इनको डिवाइड करना पड़ेगा, इनको तोड़ना पड़ेगा। अच्छा, उस तोड़ने की प्रक्रिया को बोलते हैं शार्डिंग, ठीक है, बहुत बड़े कोई दिक्कत आ जाती है। तो एक तरीका तो ये है कि स्टूडेंट्स को पटक दो कहाँ, इस वाले नोड पर, टीचर्स को पटक दो कहाँ, इस वाले नोड पर, ठीक है। लेकिन यार ये बकवास है बहुत तरीका, क्यों? मान लो स्टूडेंट का जो डेटा है वो तो कितने का है, वो है भाई आठ सौ जी बी का, ठीक है, और टीचर का सिर्फ सौ ही जीबी का है। तो कैसे भटकोगे स्टूडेंट्स के आठ सौ जीबी के डेटा को पाँच सौ जीबी के नोड में, समझ रहे हो बात को? तो ये तो दिक्कत वाली बात होगी ना। तो इसीलिए बोल रहे हैं यहाँ पर तीसरे पॉइंट में sharding is done at index level. तो हम क्या करते हैं, स्टूडेंट्स को आपस में तोड़ देंगे, टीचर्स को आपस में तोड़ देंगे, इनके shards बनाएंगे, ठीक है। इनके शार्ड जैसे कि मान लेते हैं ए बी बना दिया और सी डी बना दिया, फिर साइज को देख के यहाँ पे पटक देंगे, ठीक है ना, ऐसे पटक देंगे, उससे कोई दिक्कत भी नहीं होगी। अब जैसे मेरे स्टूडेंट्स का साइज था आठ सौ जी बी, ठीक है, आठ सौ जी बी था, तो चार सौ, चार सौ का मैंने दो शार्ड बना दिए, ठीक है। और टीचर का साइज क्या था, टीचर का साइज था भाई सौ जी बी, तो सौ जी बी है तो इसका मैंने पाँच पचास प्लस पचास बना दिया, दो शार्ड, ठीक है, कितने बना सकते हो आपकी इच्छा है। फिर मैंने क्या किया, चार सौ यहाँ पटक दिया, चार सौ यहाँ पटक दिया स्टूडेंट का, चार सौ यहाँ पटक दिया क्या स्टूडेंट का, और पचास यहाँ पटक दिया टीचर का, पचास यहाँ पटक दिया टीचर का, साढ़े चार सौ जी बी टोटल, ठीक है, साढ़े चार सौ जी बी टोटल, ठीक है भाई, आ गया डेटा हमारा, कोई दिक्कत हुई नहीं, समझ रहे हो बात को। इसीलिए हम क्या करते हैं, sharding at index level, index को तोड़ देते हैं, ठीक है ना। ठीक है भाई, हम समझ गए शार्डिंग क्या होती है। अब देखिए, मान लेते हैं मेरे पास क्या है, स्टूडेंट नाम का इंडेक्स है, ठीक है, उसमें बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स है, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और मैंने इनको दो शार्ड में तोड़ रखा है, ए एंड बी, ठीक है। ये नोड वन पर पड़ा हुआ है, ठीक है, और ये नोड टू पर पड़ा हुआ है, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है भाई। स्टूडेंट इंडेक्स है वो दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, दो shards बना दिए, A and B. Node one पे पड़ा है ए, नोड टू पर पड़ा है बी। करने को, करने को हम ये भी कर सकते हैं कि इसके दो शार्ड बना के एक ही नोड पे पटक दें, ठीक है, कोई इशू नहीं है। समझ रहे हो बात को? तो ज़रूरी नहीं है कि भाई shards बना रहे हो तो वो अलग अलग नोड पे ही आएंगे, ठीक है, ऑब्वियसली सेम पर भी आ सकते हैं, कोई इशू नहीं है। यहाँ पे क्या फ़ायदा है, देखो अगर अलग अलग होते हैं वो तो समझ में आता है क्या फ़ायदा है कि भाई साइज़ का इशू है, ठीक है, ठीक है, इसकी 500 जीबी है, इसकी 500 जीबी है, स्टूडेंट का मान लेते हैं 600 जीबी साइज़ था, तो हम किसी एक नोड पर नहीं पटक सकते। लेकिन अभी मान लीजिए अभी के लिए कि स्टूडेंट का साइज़ सिर्फ 100 जीबी है, ठीक है, तो हम ये काम कर सकते हैं, इसके दो shards बना के ए और बी एक ही नोड पे पटक दिए। तो इसका फ़ायदा क्या है, होता क्या है, जितने ज़्यादा shards होंगे उतना ज़्यादा फास्ट क्वेरीज चलेंगी, ठीक है, उतनी ज़्यादा फास्ट क्वेरीज चलेंगी। तो हमें लिख दिया है sharding improves performance by parallelisation of queries, ठीक है। अब देखिए जब हम कोई इंडेक्स बनाते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट उसका एक शार्ड होता है, ठीक है, उसका एक शार्ड होता है। मान लीजिए अभी एक शार्ड है, मैंने वो दो में तोड़ दिया, ए एंड बी, इसी का एग्जांपल ले रहा हूँ ना, जो स्टूडेंट है उसी का एग्जांपल ले रहा हूँ, ए और बी। तो हो क्या रहा है अब देखिए, पहले क्या था, एक ही शार्ड था, मान लेते हैं वो डी शार्ड है, ठीक है, तो जो क्वेरी चल रही थी वो इसी पे चल रही थी, ठीक है, लेकिन अब क्या हो गया, अब वो दो शार्ड में टूट गया है, तो क्वेरीज जो हैं अब पैरेलली साइमल्टेनियसली दोनों पे चल सकती हैं, तो परफॉर्मेंस बढ़ी ना, बहुत बढ़िया। तो हमने देख लिया है भाई शार्डिंग का मतलब क्या होता है, ठीक है, इंडेक्स को तोड़ना बेसिकली, जो पार्ट टूटे हैं उनको shards बोलते हैं, प्रोसेस को बोलते हैं शार्डिंग, ठीक है, बहुत ही बेहतरीन। अब देखिए एक और चीज़, ये तो एक तो मैंने बता दिया शार्डिंग का यूज़ कि भाई साइज का इशू होता है तो इसलिए कर देते हैं, दूसरा मैंने पैरेललिज्म में बता दिया था, ठीक है, बहुत बढ़िया कि भाई परफॉर्मेंस इंक्रीज हो रही है। एक और चीज़ देखिएगा, अब हर एक इंडेक्स बाय डिफॉल्ट, ठीक है, उसका एक शार्ड होता है, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक शार्ड की क्या होती है, लिमिट होती है कि 2 बिलियन डॉक्यूमेंट्स ही आ सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि अगर आपके पास 2 बिलियन स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, आपके elasticsearch में, बहुत बढ़िया काम है, बहुत बढ़िया काम है, 2 बिलियन स्टूडेंट्स हैं, फिर एक और बंदा आ गया तो दिक्कत हो जाएगी भाई, 2 बिलियन प्लस 1 है ना, तो दिक्कत हो जाएगी, तो आपको दूसरा शार्ड बनाना पड़ेगा, समझ रहे हो बात को। इसीलिए भी अगर बहुत ज़्यादा डेटा है तो इसलिए भी हम शार्डिंग करते हैं। अब देखो एक शार्ड में कितने, 2 बिलियन डॉक्यूमेंट्स, लेकिन अगर आपके पास कितने डॉक्यूमेंट्स हैं, 10 बिलियन है, तो सिर्फ इसमें कैसे करोगे, समझ रहे हो बात को, इसमें कैसे करोगे? तो इस एक शार्ड को जो कि एक इंडेक्स था, मान लेते हैं स्टूडेंट ही है, ठीक है, मान लेते हैं क्या है, स्टूडेंट ही है हमारा जो इंडेक्स है, इस स्टूडेंट के इंडेक्स को आप मल्टीपल शार्ड में तोड़ दोगे, ठीक है, मल्टीपल शार्ड में तोड़ दोगे और हर एक शार्ड की लिमिट हो जाएगी दो बिलियन, और फिर इन दस बिलियन को आप पटक दोगे डिफरेंट डिफरेंट shards में। ठीक है भाई, कितनी बढ़िया चीज़ है भाई, बहुत बढ़िया। कैसे करते हैं, ठीक है, वो बाद में देखें, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बस इतना ध्यान रख लीजिए कि भाई एक होती है स्प्लिट एपीआई, ठीक है, एक होती है श्रिंक एपीआई। अगर आपको shards के नंबर बढ़ाने हैं तो स्प्लिट, अगर घटाने हैं तो श्रिंक। ठीक है, बस इतना ही वीडियो में, वीडियो ख़त्म हो गई आपकी, शार्डिंग पढ़ लिया हमने।